Hi, welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में Euclid's Division Lemma की स्टडी करेंगे। ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है डिवीजन लेमा, यह आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन हमें इस तरीके से नहीं बताया गया, इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पर क्लियरिटी डेवलप कर लिया जाए तो बेहतर होगा। देखिए, ये जो डिवीजन लेमा है आप क्लास थ्री से पढ़ते आ रहे हैं, तो समझिएगा हम उसी तरीके से बताएंगे ताकि आपको आसानी से ये समझ में आ जाए। कह रहा है कि for any two positive integers a and b, कोई भी दो पॉजिटिव इंटीजर लीजिए ए और बी, तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल के साथ स्टडी करते हैं। ए is equal to ले लेते हैं सेवनटीन और बी is equal to ले लेते हैं फाइव। कह रहा है कि कोई भी दो इंटीजर लेंगे पॉजिटिव तो there exist unique whole numbers, तो हमारे पास दो होल नंबर्स ऑलरेडी आ जाएंगे। मतलब ए और बी यदि सेवनटीन और फाइव लेते हैं तो हमारे पास यूनिक दो नंबर मिल जाएंगे। आखिर ये दो नंबर कौन से होंगे, कैसे आ जाएंगे, अपने आप आ जाएंगे? आखिर कोई ना कोई प्रोसेस होगा तभी तो आएंगे। तो बोला है कि कोई भी दो इंटीजर लीजिए और उनके साथ दो होल नंबर एग्जिस्ट करेंगे ही करेंगे। आखिर ये कैसे आएंगे भाई? तो हमारा जो डिवीजन आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, सेवनटीन में यदि फाइव से हम डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, फाइव थ्री या फिफ्टीन, क्या मिलेगा, रिमाइंडर टू। तो यहाँ पर जो सेवनटीन है डिविडेंड है, फाइव क्या है डिवाइजर है, थ्री क्या है कोशिएंट है और टू क्या है रिमाइंडर है। तो हम ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि इन चारों में एक रिलेशन है और वो रिलेशन कैसा दिखता है मैं आपको दिखाता हूं। वो रिलेशन कुछ ऐसा दिखता है, dividend is equal to divisor multiplied by quotient plus remainder. ये आप पढ़ते आ रहे हैं, इसी बात को, ये जो यहां पर लिखा हुआ है इसी बात को यहां पर जनरलाइज कर दिया गया है, बस और कुछ नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो डिविडेंड है वो यहाँ पर क्या है, सेवनटीन जो है डिविडेंड है, डिवाइजर क्या है फाइव डिवाइजर है, कोशिएंट क्या आया थ्री आया, यहाँ पर ये थ्री हो गया, और रिमाइंडर क्या आया टू। तो आप हमेशा देखेंगे कि जो रिमाइंडर होगा टू हमेशा डिवाइजर से छोटा होता है, है कि नहीं? आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आप देखे होंगे कि रिमाइंडर हमेशा डिवाइजर से छोटा ही होता है हमेशा। उसी बात को कि रिमाइंडर तो छोटा होगा ही होगा, लेकिन रिमाइंडर जब छोटा होगा तो क्या क्या पॉसिबिलिटी है छोटा होने की, या तो पूरी तरह से यहाँ पर कट जाएगा, मतलब या तो जीरो आ जाएगा, या उससे बड़ा होगा तो जो भी नंबर्स आएंगे यहाँ पर एक्स वाई जेड जो भी आएगा वो लेस होगा बी से हमेशा। तो ये सारे आ सकते हैं और बी से छोटे होंगे, मतलब डिवाइजर से छोटा होगा हमेशा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टू बी से फाइव से छोटा है, किसी केस में जीरो भी आ सकता है। इसी बात को यहाँ पर जनरलाइज कर दिया गया है और कुछ भी नहीं।
तो कोई भी ए लीजिए बी लीजिए, आपके पास q मिलेगा और r मिलेगा, जिसमें r जो होगा वो हमेशा greater than equal to zero होगा, मतलब जीरो के बराबर हो सकता है या जीरो से बड़ा हो सकता है, लेकिन b से डिवाइजर से छोटा होगा। तो जब भी ये बात की जा रही है तो इसमें डिवीजन का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर डिवीजन इसे लिखा गया है डिवीजन लेमा। तो डिवीजन लेमा करने का मतलब ये होता है कि ये ऑलरेडी प्रूव्ड है, इसका यूज करके हम अदर रिजल्ट्स प्रूव करते हैं। तो आपको लग रहा होगा कि ये कैसे प्रूव्ड है, यहाँ पर प्रैक्टिकली प्रूव्ड है। मतलब जैसे कि यहाँ पर 17 को हम 5 से डिवाइड कर रहे हैं तो ऐसे से मिल रहा है, तो 17 को हम 17 को ऐसे लिख सकते हैं, 17 is equal to five into three, five into three plus two, ऐसे लिख सकते हैं। तो ये ऑलरेडी प्रूव्ड हो गया ना, प्रैक्टिकली प्रूव्ड हो गया मतलब। तो इसीलिए उसको बोला जाता है लेमा। लेमा का मतलब यही होता है, कोई ऐसा स्टेटमेंट जो प्रैक्टिकली प्रूव्ड है, जिस जो ऑलरेडी प्रूव्ड है और उसके हेल्प से कोई दूसरा रिजल्ट प्रूव किया जाता है। आप समझ चुके होंगे कि ये a equal to B Q plus R कैसे आया। अब इसी का यूज करके हम बहुत सारे एप्लीकेशंस, इसका बहुत सारा एप्लीकेशन है मतलब डिवीजन लेमा का, ये सारे एग्जाम्पल्स आप पढ़ेंगे उसमें। तो इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको कोई क्वेश्चन है या कोई एग्जाम्पल आपको समझनी है या कोई भी ऐसा डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं। और किसी भी एक्सरसाइज, क्लास टेंथ का एक्सरसाइज हो या नाइन्थ का हो, आप जिस क्लास में हो ज़रूर आप बताएं कि R D Sharma, R S Agarwal या फिर कोई भी, कोई भी बुक, आई सी एस ई बोर्ड की भी बुक हो, उसका एक्सरसाइज आपको चाहिए सोल्यूशन या किसी भी क्वेश्चन का, तो बिल्कुल आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you so much.